हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। और दोस्तों आज के इस वीडियो में फिर से मैं लेकर आया हूँ आपके एरर के क्वेश्चन, ठीक है, फिलर के क्वेश्चन मिलेंगे यहाँ पे, एंटोसाइनो मिलेंगे, उसके बाद आपको इडियम फ्रेज मिलेंगे, इडियम हो गए, फ्रेज हो गए, PQRS जैसे क्वेश्चन यहाँ पे इस वीडियो के टॉपिक में आपको मिलेंगे, ठीक है। तो आप शुरू से वीडियो अंत तक देखिए, वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। और जितने भी क्वेश्चन सभी प्रीवियस क्वेश्चन है, तो आप इन सारे क्वेश्चन के बार जरूर देखेंगे कि क्वेश्चन का जो पैटर्न है, पूछने का तरीका है या लेवल क्या है, इन सारे चीज़ को आप नोटिस करेंगे, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना, अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब करना। तो चलिए आज का क्लास यहाँ शुरू करते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन में आप पढ़ेंगे कि all query will be answered by the chief instructor. बहुत सिंपल क्वेश्चन है, आपको फाइंड आउट करना है। तो जब तक आप रूल नहीं जानते आप नहीं बना पाएंगे। सबसे पहले ऑल के साथ क्या होता है, ऑल के साथ सिंगुलर होगा कब, जब ये अनकाउंटेबल होगा, है ना, अनकाउंटेबल होगा। ऑल के साथ प्लूरल होगा कब, जब ये काउंटेबल होगा, है ना। तो आपको यहाँ पे देख रहे हैं क्यूरी, क्यूरी क्या है यहाँ पे, एक काउंटेबल है। काउंटेबल के लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पे प्लूरल करना होगा। तो आप क्यूरी की जगह पे क्या करेंगे, क्यूरीज करेंगे, ठीक है, क्यूरीज करेंगे, ठीक है। यहाँ पे क्या कर देंगे, प्लूरल के सेंस में आप क्यूरीज करेंगे, है ना, क्यू यू ई आर आई, ठीक है, Q U E R I E S. यहाँ पे मैं फिर से लिख देता हूँ spelling, Q U E R I E S, ठीक है। चलिए यहाँ पे तो समझ गए कि फर्स्ट पार्ट में एरर था कि ऑल के साथ क्यूरीज होगा जब ये काउंटेबल होगा तो, अदरवाइज यहाँ पे अनकाउंटेबल होता तो सिंगुलर था, ठीक था, कोई दिक्कत नहीं था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे जो कंडीशनल सेंटेंस बेस्ड है, तो आप पहले कंडीशनल सेंटेंस का जो फॉर्मेशन उसको आप देखेंगे, उसके बाद आप खुद ही आप समझ गए कि क्या करना होगा। Had plus subject plus verb का थर्ड फॉर्म, फिर उसके बाद subject plus would plus verb का थर्ड फॉर्म। तो यहाँ पे पूरे सेंटेंस में आप यहाँ पे स्टार्ट करते हैं हैड सब्जेक्ट के बाद यहाँ पे वर्ब का थर्ड फॉर्म नहीं है तो गलत है ना। यहाँ पे आप क्या करेंगे, वर्क के जहाँ पे वर्क करेंगे, तो ये वर्ब का थर्ड फॉर्म हो गया, ठीक है, वर्ब का थर्ड फॉर्म हो गया। Work hard he would have, ठीक है, ही के साथ ही है, वुड का वुड है यहाँ पे, और वर्ब का थर्ड फॉर्म यहाँ पे फिर से है, ठीक है। तो सेंटेंस सही होता है। और फर्स्ट पार्ट में इसमें एरर था, वर्क के जहाँ पे आपको क्या करना होगा, वर्क करना होगा, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं सवाल पे, <coughs> सॉरी नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है अभी, North East India has a beautiful places to visit. Simple question. अब जब सेंटेंस पढ़े कि नॉर्थ ईस्ट इंडिया हैज, ठीक है, अब ब्यूटीफुल प्लेसेस, प्लेसेस यहाँ पे देख रहे हैं क्या है, ये प्लूरल है, तो प्लूरल के पहले क्या होगा, ए और एन का यूज़ तो यहाँ पे होता नहीं है, है ना। ए और एन का यूज़ यहाँ पे क्या करते हैं, गलत होगा ना, काउंटेबल। अगर यहाँ पे सिंगुलर की बात हो रही है तब ए होता है, लेकिन यहाँ प्लूरल होगा तो ए तो होगा नहीं, तो ए को आप यहाँ से हटाएंगे, ए को क्या करेंगे यहाँ से हटाएंगे, सेंटेंस सही होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कि there were no furniture in the flat except for a couple of beds, क्या यहाँ पे एरर हो सकता है? तो आपको मैंने सीखा था कि फर्नीचर जो है क्या है, एक ऐसा जो यहाँ पे कह सकते हैं एक ऐसा ये वर्ड है जो अपने आप में क्या होता है, सिंगुलर होता है, ठीक है। ये अपने आप में क्या होता है, सिंगुलर होता है। कई बार सेंटेंस में आपको एस लगाकर यहाँ पे एरर दे दिया जाएगा जो कि एस होता नहीं है। अगर ये अगर सिंगुलर है तो समझते हैं यहाँ पे कि सिंपल सी बात है कि सिंगुलर के साथ वर्ब तो आएगा नहीं, सिंगुलर के साथ आप सिंगुलर वर्ब का यूज़ करते हैं ना, तो यहाँ पे वर्ब को काटेंगे और क्या यूज़ करेंगे, वॉज करेंगे, ठीक है। अब जाकर सही होगा sentence, there was no furniture in the flat except for the couple of beds, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहाँ पे एरर हो सकता है देखेंगे। Maintaining a healthy body and engaging in activities according to a time table, ठीक है, according to a time table will give you, है ना, will give you the feeling that you have enough time to do everything, ठीक है। यहाँ पे टाइम टेबल्स था, यहाँ पे क्या था, टाइम टेबल्स था। फिर से वही इसके पहले में जो एरर आपको मैंने बताया था कि यहाँ पे आर्टिकल बेस्ड एरर है, जैसे टाइम टेबल्स यहाँ लिख दिया गया है ना, टाइम टेबल्स अगर लिख दिया गया तो उसके पहले क्या होगा, ए यहाँ पर क्या होगा, नहीं होगा, ठीक है। ए को आप रिमूव करेंगे, ठीक है। टेबल के स्थान पे क्या होगा यहाँ पे, या तो आप इसको ऐसे करेंगे टेबल्स अगर यहाँ पे ये हटाएँगे, या फिर आप ऐसा करेंगे कि ए अगर रहेगा तो यहाँ पे एस हटाकर सिर्फ टेबल करेंगे, टाइम टेबल हो जाएगा, है ना। A time table according to a time tables, time tables. हालाँकि एक ध्यान रखिएगा यहाँ पे एक चीज़ें और भी समझने वाली बात है, टाइम टेबल्स नहीं होता, टाइम टेबल होता है, तो इसलिए ये इसके साथ सही होगा, ठीक है। चलिए अब आते हैं इसके बाद आपको फटाफट देख लेते हैं कि क्या है साइनो, ठीक है। यहाँ से क्या है, साइनो है, जिसको साइनोनिम कहते हैं, सेम अर्थ वाला वर्ड आपको ढूंढना है, जैसे बार्गेन। बार्गेन का मतलब होता क्या पहले, ठीक है, बार्गेन का मतलब ये होता है ना मोल भाव करना या बातचीत करना। क्या होता है, मोल भाव करना। अब इसका या बातचीत करना भी होता है ना, बातचीत करना, इसका जो साइन होगा वो होगा नेगोशिएट करना, ठीक है। नेगोशिएट का मतलब भी सेम चीज़ होता है, ठीक। बाकी अगर डिस डिस्प्यूट की बात करें तो विवाद होता है, सरप्लस का मतलब होता है अतिरिक्त बचत होता है, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे रबस्ट। रबस्ट का मतलब क्या होता है, रबस्ट का मतलब होता है मजबूत। क्या होता है, मजबूत। तो इसका साइनो क्या होगा, मजबूत का यहाँ पे होगा साइनो स्टडी, ठीक है, S T U R D Y, sturdy का मतलब ये होता है मजबूत। बाकी थिन का मतलब क्या होता है भाई, पतला, हैवी, भारी, वीक, कमजोर, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं सबमिसिव। सबमिसिव का मतलब होता है क्या है, तो सबमिसिव का मतलब होता है इसका मतलब विनम्र के सेंस में भी होता है या फिर दब्बू के सेंस में भी होता है। दब्बू कहने का मतलब आप कम बोलने वाले हो, बहुत छुपे छुपे टाइप के रहते हो, सबमिसिव। इसका जो साइन होगा वो होगा डोसाइल। डोसाइल का मतलब भी सेम मीनिंग होता है, ठीक है, ठीक। बाकी स्टबर्न का मतलब आपको पता है जिद्दी होता है, है ना। अनयील्डिंग का मतलब क्या होता है, दृढ़ होता है, जो कभी ना झुके, है ना। अनयील्डिंग का मतलब जो कभी नहीं झुके। स्टबर्न और इन दोनों का मतलब क्या होता है, इन दोनों का मतलब नोट करना चाहिए तो नोट कर ले, जिद्दी होता है। इसका मतलब नोट करना चाहें तो नोट कर सकते हैं दृढ़, दृढ़ कह सकते हैं या जिद्दी के सेंस में भी कह सकते हैं, जो कभी नहीं झुकता हो, है ना। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो तो सी होगा। लेकिन और जो तीन मीनिंग था आपको मैंने बता दी, अनयील्डिंग, स्टबर्न, स्टबर्न और ऑब्स्टिनेट का मतलब सब सेम होता है, ठीक है। चलिए अब आते हैं सपल। सपल का मतलब होता है क्या भाई? सपल का मतलब होता है लचीला, लचीला, है ना, लचीला। तो इसका जो साइनो होगा वो होगा फ्लेक्सिबल। फ्लेक्सिबल का मतलब होता है लचीला, ठीक है। बाकी आपका अगर आगे देखते हैं मीनिंग तो रिजिड का मतलब कठोर होता है, हार्ड होता है, कठोर राउंड गोल तो पता है, ठीक है। इसका मीनिंग जानना चाहते हो तो रिजिड का मतलब क्या होता है, कठोर, हार्ड, है ना, कठोर के सेंस में होता है या हार्ड के सेंस में होता है। चलिए अब आते हैं अफ्लुएंट। अफ्लुएंट का मतलब होता है क्या अभी? अफ्लुएंट का मतलब होता है धनी। तो इसका जो साइनो होगा वो क्या होगा, वेल्दी। वेल्दी का मतलब होता है धनी। बाकी वेनोविलेंट का मतलब, अगर वेनोविलेंट का मतलब जानना चाहते हैं तो इसका मतलब होता है उदार, दयालु टाइप का आदमी होता है, ठीक है। प्रेशस का मतलब तो बहुमूल्य होता है। प्रेशस का मतलब क्या होता है, मूल्यवान, या जिसको कहते हैं बहुमूल्य, बहुत कीमती, बहुमूल्य कहते हैं, या फिर हम कीमती भी कहते हैं, है ना। फ्रेंडली मतलब तो पता है दोस्ताना व्यवहार के सेंस में होता है। चलिए अब यहाँ से आते हैं अब साइनो एंटो, तो साइनो तो हो गया, अब एंटो, एंटो देखें, एंटोनिम, ठीक है। एंटो का मतलब अपोजिट, जैसे ऑथेंटिक का मतलब होता है क्या, ऑथेंटिक का मतलब होता है प्रामाणिक, प्रामाणिक जो कि नकली ना हो, मतलब कि ओरिजिनल हो, है ना। तो इसका जो अपोजिट होगा वो क्या होगा, प्रामाणिक का मतलब क्या हो सकता है, जो प्रामाणिक हो इसका अपोजिट होगा, ठीक है। इसका होगा फिक्सस, मतलब नकली, ठीक है, नकली, इसका करेक्ट आंसर होगा नकली, डी। अच्छा, इसके अलावा और मीनिंग अगर जानना चाहते हैं जैसे कि इंटाइसिंग, इंटाइसिंग का मतलब नोट करना चाहते हो तो नोट कर ले, इसका मतलब होता है आकर्षक, क्या होता है, आकर्षक। लेजिटिमेट का मतलब जानना चाहे तो नोट कर ले, वैध, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे तो चूज, चूज का मतलब होता है क्या दर्शन, चूज का मतलब चुनने के सेंस में होता है ना। तो इसका जो होगा अपोजिट क्या होगा, चूज का मतलब चुनना, तो उसका अपोजिट होगा रिजेक्ट करना। क्या हो जाएगा आपके यहाँ पे? रिजेक्ट करना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं जक्स्टा पोजीशन। काफ़ी बार ये वर्ड आया है एग्जाम में, काफ़ी बार, ठीक है। जक्स्टा पोजीशन, जक्स्टा पोजीशन का मतलब होता है कि नज़दीक, ठीक है, नज़दीक के सेंस में होता है, या चीज़ें आपको आसपास में रखी हुई मिलेगी, ठीक है, नज़दीक नज़दीक। तो इसका अपोजिट जो होगा सेपरेशन, अलग अलग, ठीक है ना, अलग अलग, अलग अलग। और इसका तो होता है नज़दीक नज़दीक, है ना, नज़दीक नज़ नज़दीक नज़दीक मैंने बताया है ना, इसके पास पास के सेंस में रखा हुआ हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन था बोल्ड। बोल्ड का मतलब होता है साहसी, बोल्ड का मतलब होता है साहसी, इसका अपोजिट हो जाएगा टिमिड, डरपोक, डरपोक, है ना। नेक्स्ट क्या है हेस्टन। हेस्टन का मतलब होता है जल्दी, हेस्टन का मतलब होता है जल्दी, तो इसका जो अपोजिट होगा वो क्या होगा? स्लो, धीरे धीरे, है ना, धीरे धीरे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अब नेक्स्ट क्या है क्वेश्चन यहाँ पे, अब इडियम फ्रेज शुरू हो गया, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इडियम फ्रेज, ठीक है। After much contemplation the two rivals decided to bury the hatchet and work in unison. Bury the hatchet का मतलब होता क्या है, ठीक है, पुरानी दुश्मनी भुला देना। अब पुरानी दुश्मनी भुला देना, इसका मतलब होता है क्या, पुरानी दुश्मनी भुला देना, है ना, पुरानी दुश्मनी को भुला देना। बरी द हैचेट, इसका मतलब क्या, go their one way, own way नहीं, डिफीट देयर एनिमीज नहीं, हाइड देयर सीक्रेट्स नहीं, बल्कि रे, गेट रिकनसाइल्ड। गेट रिकनसाइल्ड का मतलब होता है सुलह करना, है ना, सुलह करना। सुलह कब होता है, जब पुरानी दुश्मनी सुलह करना, पुराने दुश्मनी भुलाकर साथ में कोई काम करना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि an axe to grind. An axe to grind का मतलब होता है अपना स्वार्थ निकालना। इसका मतलब होता है अपना स्वार्थ निकालना। अपना स्वार्थ निकालना मतलब क्या होता है, धोखेबाज टाइप का लोग होते हैं, मीन्स कि पर्सनल एंड टू सर्व, बस अपने मतलब का काम करना, बाकी दुनिया इधर को उधर हो जाए ना। चलिए इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है ए बर्निंग प्रॉब्लम। अब बर्निंग प्रॉब्लम से ऐसा नहीं होगा डेंजरस प्रॉब्लम होगा, ठीक है, बर्निंग का वर्ड से फायर नहीं होगा, है ना, ये प्रॉब्लम दैट इज ऑब्वियस भी नहीं होगा, बल्कि इसका करेक्ट आंसर होगा एन अर्जेंट एंड या फिर इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम कह सकते हैं, ठीक है, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। My colleague made his mark as a lawyer at an early age. बहुत ही कम समय मेरा जो कलीग था वो क्या किया, लॉयर के रूप में अपना पहचान बना लिया, है ना। तो मेड हिज मार्क का मतलब होता है अपना पहचान बनाना, मीन्स कि डिस्टिंग्विश हिमसेल्फ, अपने आप को बताना, अपने आप को पहचान, अपनी पहचान बनाना, ठीक है। इसका मतलब क्या होगा, अपनी पहचान बनाना, अपनी पहचान बनाना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते सवाल पे कि I am all ears, underline किया हुआ है ना, इसी को बताना, all ears to listen your stories of chivalry. Chivalry का मतलब होता है शिष्टता से, आदरपूर्वक बैठकर आराम से सुनना, ठीक है। तो कहने का मतलब I am all ears to listen, listen कर रहे थे ना, कैसे, ईगर से, सस्पिशियस से, बर्ड से या क्यूरियस से, मीन्स कि ईगर से, ठीक है, उत्सुकता से, सुनने को पूरी तरह उत्सुक होना, है ना, इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अब आते हैं यहाँ पे PQRS, बहुत ही important question guys, PQRS से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। PQRS, अब तो इसको या तो ऐसे फॉर्मेट में रखा रहता है, A B C D format में आपको सजाना रहता है। तो देखिए मैं ट्रिक क्या बताने वाला हूँ। सबसे पहले देखिए subject verb agreement, subject verb object से रिलेटेड चीज़ें होता है। जैसे हाउसिंग फैसिलिटीज़ की अगर बात करें तो ये एक सब्जेक्ट है, इसके लिए हमें एक वर्ब ढूंढना होगा। तो टू कीप अप तो <coughs> है नहीं, विद द इंक्रीजिंग नहीं, इन्फ्लक्स नहीं, स्ट्रगल, हाँ स्ट्रगल। हाउसिंग फैसिलिटीज़ क्या कर रहे हैं, स्ट्रगल कर रहे हैं ना, तो ये तो हो गया आपका एस से स्टार्ट होगा स्ट्रगल, हाउसिंग फैसिलिटीज़ स्ट्रगल, है ना। हाउसिंग फैसिलिटीज़ क्या कर रहे हैं, स्ट्रगल कर रहे हैं, क्योंकि ये सब्जेक्ट हो गया, ये तो यहाँ पे लिख देते हैं सब्जेक्ट, ये तो सब्जेक्ट के तौर पे है, सब्जेक्ट के तौर के बाद यहाँ पे क्या आना चाहिए था, वर्ब, तो ये आपका वर्ब है, तो वर्ब पहले आएगा, है ना। फर्स्ट के बाद आपका क्या आएगा, फर्स्ट में तो ये हो जाएगा ना, उसके बाद एस आएगा, इसके बाद और क्या आएगा जरा ध्यान दीजिएगा। अब एस से स्टार्ट हो रहा है तो देखिए एस से तो स्टार्ट ये भी नहीं है, एस से स्टार्ट ये भी नहीं और एस से स्टार्ट ये भी नहीं, तो आपका तो करेक्ट आंसर ये हो गया ना, सीधे सीधी बात था। एस अगर मिल गया ना, एक वर्ब मिल गया सिंपल, आपका कंप्लीट हो गया, दो सेकंड में आंसर ले जाएँ उठाकर। अब इसको आगे देख लेते हैं कि भाई, अ, इन यहाँ स्ट्रगल हो गया, स्ट्रगल के बाद क्या होना चाहिए था, सब्जेक्ट के साथ तो वर्ब हो गया और उसके बाद इन्फिनिटिव वाले लगेंगे वर्ब, जैसे कि struggle to keep up, what keep up with increasing. अब पॉपुलेशन के पहले क्या होना चाहिए था, पॉपुलेशन के पहले इन्फ्लक्स होना चाहिए था ना, इन्फ्लक्स पॉपुलेशन, इन्फ्लक्स का मतलब कि प्रवाह काफ़ी ज़्यादा तादाद में है ना, तो इसके यहाँ पे एस पी क्यू आर होगा और लास्ट में जो सिक्स है वो हो जाएगा। मीन्स कि पॉपुलेशन के पहले स्ट्रगल पॉपुलेशन नहीं, विद द इंक्रीजिंग पॉपुलेशन नहीं, to keep up population, influx population. तो एक तरह से ये आप रिलेट कर लिए कि इन्फ्लक्स पॉपुलेशन था तो लास्ट में आर आ रहा था, शुरू का एस आ रहा था, तो ऐसे भी चेक कर सकते थे ना, बाकी दो तो आप कर ही सकते हैं। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आता है कि I would I would argue dash, ठीक है। देखना है यहाँ पे क्या होने वाला है। यहाँ पे अगर देखा जाए तो आर से तो सभी स्टार्ट हो रहे हैं, ठीक है, तो ठीक है आर से स्टार्ट हो रहे हैं। अब यहाँ पे आर से स्टार्ट हो रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि आर से ही शुरू होने वाला है या और कुछ होने वाला है। I would argue what and तो होगा नहीं, to take a very of matter against her, against her देखिए यहाँ पे एक चीज़ दिख रहा हो ना, फर्स्ट के बाद यहाँ पे देखते हैं जो चार ऑप्शन आपको दिखेंगे उसके बाद सिक्स आने वाला है, तो अगेंस्ट हर क्या, फर्दर एक्शन, And take no further action against her. तो पी तो लास्ट में आना है ना, पी तो लास्ट में आ रहा है, तो ये लास्ट में क्यू नहीं, ये लास्ट में क्यू नहीं, अब लास्ट में दोनों में पी फंस रहा है, ठीक है, और दोनों में आर भी है तो आर से तो कंफर्म के शुरू हो रहा है। I will urge you to take a very, a very what, a very के साथ यहाँ पे ये क्या है, एडवर्ब है, तो एडवर्ब के बाद आपका एक एडजेक्टिव आना चाहिए। ये अगर एडवर्ब है तो एक एडजेक्टिव आना चाहिए, तो एडजेक्टिव आपका ये एडजेक्टिव है, तो सिंपैथेटिक व्यू हो जाएगा, ठीक है। तो आर के बाद आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे क्यू हो जाएगा, आर के बाद क्या होगा, क्यू, ठीक है। एडवर्ब के साथ हमें एक एडजेक्टिव चाहिए था, सिंपैथेटिक व्यू मिल गया। सिंपैथेटिक व्यू किस चीज़ का, ऑफ द मैटर, ठीक है, of the matter, clear. And take no further action. अब इसके बाद हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे पी के बाद एस लगाएंगे, आपका सेंटेंस क्लियर, मीन्स सी इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, एकुमुलेशन। एकुमुलेशन, उसके बाद चार ऑप्शन यहाँ पे दिख रहा है, जैसे कि फर्स्ट हो गया, यहाँ पे मैं फिर से लिखता हूँ फर्स्ट, उसके बाद चार ऑप्शन यहाँ पे मैं बनाता हूँ, उसके बाद सिक्स। अब देखिए ह्यूमन लाइफ एकुमुलेशन व्हाट, तो सब्जेक्ट है ना एकुमुलेशन के बाद हमें क्या चाहिए, अब ये तो नाउन है, नॉन ऑफ नॉन वाला एक रिलेशन यहाँ पे दिख रहा होगा हमें, नॉन ऑफ नॉन वाला रिलेशन दिख रहा है हमें, एकुमुलेशन नाउन हो गया, एम ऑफ नहीं, ऑफ, हाँ एकुमुलेशन ऑफ व्हाट, किस चीज़ की संग्रह करते हैं ना, संग्रह करना किस चीज़ का, एम का नहीं, सोल का नहीं, वेल्थ का करेंगे ना। तो ये तो हो गया नाउन ऑफ नॉन का रिलेशन, ये देख गया, मीन्स कि एस से तो स्टार्ट हो रहा है चीज़ें। अब एस से स्टार्ट तो ये नहीं हो रहा है, एस से स्टार्ट ये हो नहीं रहा है, एस से स्टार्ट ये हो नहीं रहा है, ले गया ना झोली में एक मार्क्स, एस से स्टार्ट हो गया। तो एस के बाद आपको कह रहा है कि क्यू होना चाहिए, तो देख लेते हैं आगे। तो देखिए एक्युमुलेशन ऑफ वेल्थ, अब वेल्थ हो गया सब्जेक्ट, यहाँ पे सब्जेक्ट हो गया, इसके बाद क्या होना चाहिए, वर्ब होना चाहिए, तो वर्ब के लिए तो हमें इज चाहिए ना, वर्ब है ना, तो इज वाला ये होगा, accumulation of wealth is not what, not the sole, यहाँ पे देख लेते हैं कौन सा हो गया, एस के बाद क्यू, ठीक है, क्यू के बाद R, is not the sole होगा, ठीक है, उसके बाद P, the sole aim of, है ना, क्या होना चाहिए यहाँ पे, एस क्यू आर पी, ठीक है ना, एस क्यू आर पी तो सही है ना, एक्युमुलेशन, ठीक है। तो यहाँ पे तो एस के बाद एस का क्यू हो गया भाई, एक्युमुलेशन ऑफ वेल्थ, ठीक है, is not the sole aim of human life, है ना। तो यहाँ पे आप आर करेंगे, यहाँ पे पी करेंगे। ह्यूमन लाइफ क्या क्या होना चाहिए, एम ऑफ ह्यूमन लाइफ होता है लास्ट में, the soul of human life की बात नहीं हो रही है, क्योंकि यहाँ पे सब्जेक्ट हो गया, एक वर्ब हो गया, एक ऑब्जेक्ट आना चाहिए था, है ना। तो subject is not, what is not के बाद द सोल, ठीक है, is not the sole aim of human life, clear. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि लार्ज, what a large, देखते हैं इसमें क्या होना चाहिए भाई, ठीक है। लार्ज वाले में देखते हैं क्या होना चाहिए। ए लार्ज, पता है लार्ज के साथ तो नंबर ऑफ समथिंग होता है, तो जाहिर सी बात है कि अगर यहाँ पे एक से स्टार्ट करते हैं, चार ऑप्शन यहाँ पे देते हैं और सिक्स देते हैं, तो ये लार्ज के बाद तो पता हो गया क्यू से स्टार्ट हो रहा है, क्यू से स्टार्ट हो रहा है तो क्यू से स्टार्ट ये नहीं हो रहा है, क्यू से स्टार्ट ये नहीं हो रहा है, क्यू से स्टार्ट ये नहीं हो रहा है, क्यू से स्टार्ट हो रहा है, ले जाइए ना एक number. A large number of sandalwood, subject हो गया, वर्ब चाहिए। A large number of sandalwood के बाद क्या आना चाहिए था, सैंडलवुड, सैंडलवुड है ना, a large number of sandalwood, क्या सैंडलवुड, सैंडलवुड का ट्री होना चाहिए ना, ट्रीज, तो यहाँ पे हो जाएगा S, sandalwood trees have, have के साथ ही तो बिन लगता है ना, जिसके साथ बिन वाला आएगा, पी वाला आएगा तो पी यहाँ रख देंगे, तो क्यू एस पी बच गया जो आर का रख दीजिए। Been felled by a notorious gangster, ऐसे भी गैंगस्टर कैसे होते हैं, नोटरियस होते हैं, कुख्यात गैंगस्टर होते हैं ना, तो इसके साथ भी आर के साथ गैंगस्टर आना चाहिए, तो लास्ट में तो आर आपका आ रहा है, तो ऐसे भी आप रिलेट करके आप कर सकते थे, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। मिस्टर हॉकिंग, मिस्टर हॉकिंग, और लास्ट में यहाँ पे देखते हैं, फर्स्ट यहाँ पे लिखते हैं, उसके बाद चार ऑप्शन देते हैं और सिक्स लिखते हैं। Using a check sensor, using a check sensor, किसका चेक सेंसर किसमें होता है, यूनिवर्सिटी में होता है, राइट में होता है, टीच में होता है, नहीं, कंप्यूटर में होता है। On his use, on his computer using check sensor, computer में चेक सेंसर होता है, तो ये तो आर तो लास्ट में होगा। अब लास्ट में आ रहे तो इसमें है नहीं, इसमें है नहीं, अब दो और है साथ में, फंसा हुआ मामला, और दोनों में एस से शुरू हो रहा है, तो चलिए एस से तो यहाँ पे एस तो डन होना ही होना है। तो मिस्टर हॉकिंग हु टीचर्स, ठीक है, हु टीचर्स वो पढ़ाते हैं, कहाँ पढ़ाते हैं भाई, अब पढ़ाते होंगे जब भी, जाहिर सी बात है ना, वो कहाँ पढ़ाएँगे, यूनिवर्सिटी में पढ़ाएँगे ना, तो यहाँ तो क्यों हो गया भाई कि mister Hawking who teaches at the university, ठीक है। अब बच गया जो पी पढ़ दीजिए, जो यूनिवर्सिटी में पढ़ाते हैं कैन राइट भी कर सकते हैं ना, जो पढ़ा सकते हैं वो राइट भी कर सकते हैं ऑन हिज कंप्यूटर पर यूजिंग अ चेक सेंसर, तो कंप्लीट हो गया आंसर आपका। तो S Q P R B number इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो गाइस चलिए यहाँ पे कुल 25 क्वेश्चन थे प्रैक्टिस सेट में। आई होप कि सारा क्वेश्चन आपको समझ में आएगा। जो क्वेश्चन में डाउट होगा, जिस भी क्वेश्चन में डाउट होगा, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही था गाइस, नेक्स्ट वीडियो में फिर से लेकर आऊँगा कुछ नए टॉपिक के साथ। Thank you very much.